सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग किसी को भी कॉल करते हो और उसका अगर आप कॉल रिकॉर्ड करते हो तो सामने वाले बंदे को पता चल जाता है कि आप उसका कॉल रिकॉर्ड कर रहे हो, क्योंकि आपका फ़ोन बता देता है कि ये कॉल रिकॉर्ड की जा रही है। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा बिना सामने वाले बंदे को पता चले आप उसका कॉल कैसे रिकॉर्ड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको इस एप्लीकेशन की ज़रूरत लगेगी। इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से डाउनलोड करके ओपन कर लेना। जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर मैंने दो परमिशन ऑलरेडी दे के रखी हुई है, आपसे दोनों दोनों परमिशन मांगेगा तो दोनों को आपको यहाँ पर दे देना होगा। उसके बाद फिर यहाँ पर मैं सेट पे Click करता हूँ, फिर अलाउ पे Click कर देता हूँ और उसके बाद ये एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है। अब आपको यहाँ पर नीचे तीन बिंदी दिखाई देंगी, इस पर Click करना है और फिर सेटिंग्स पे Click कर देना है और उसके बाद यहाँ पर इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स पे Click करना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको कॉल रिकॉर्डिंग पे Click कर देना होगा। और उसके बाद फिर यहाँ से आपको इनेबल कॉल रिकॉर्डिंग, इस पर आपको Click करके यहाँ से आपको ओके करना है और ये अभी हमारा जो है कि इनेबल हो चुका है। और ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स पे आपको Click करना है और यहाँ पर इन सभी पे इस तरीके से टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद अभी आपको यहाँ से बैक आ जाना है। जैसे आप यहाँ पे बैक आ जाते हो उसके बाद अभी यहाँ पर हम एक नंबर पर कॉल करेंगे और यहाँ पर अभी हमसे एक्सेसिबिलिटी की परमिशन मांगेगा, जिसको अभी हमें अलाउ करना पड़ेगा। हो सकता है यहाँ पर जब मैं कॉल लगाऊँ उसके बाद यहाँ पर मेरा आवाज़ आपको ना सुनाई दे रहा हो, बट यहाँ पर इस इमोजी के थ्रू मैं आपको समझाता रहूँगा कि आपको कहाँ कहाँ पे Click करना है। तो चलिए एक नंबर पर मैं अभी कॉल कर लेता हूँ। सो, जैसे कि भी आपने देखा अभी ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड नहीं हो रहा था। अब हम जब यहाँ से कॉल करेंगे तो ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होगा, क्योंकि अभी हमने एक्सेसिबिलिटी की परमिशन दे दी है। तो चलिए मैं यहाँ पे इस नंबर पे दोबारा कॉल करता हूँ और अभी आपको दिखाऊंगा कि ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि अभी आपने देखा कि ये ऑटोमेटिक हमारी कॉल रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाती है। और उसके बाद अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो कॉल रिकॉर्ड हुआ ये आपको कहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो आपको करना क्या होगा, अपने जो कि फाइल मैनेजर में आना होगा। अगर आपके फ़ोन में फाइल मैनेजर नहीं है या फिर कोई दूसरा है और जिसमें आप ढूंढ नहीं पा रहे हो, तो यहाँ पर आप गूगल फाइल के नाम से ये वाला फाइल मैनेजर ओपन कर लेना, यहाँ पर सॉरी डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेना। ओपन करोगे तो यहाँ पे रिसेंट का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर आपको वो कॉल रिकॉर्डिंग देखने के लिए मिल जाएगी। जैसे कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास कॉल रिकॉर्डिंग आ चुकी है। अगर आपको इस तरीके से यहाँ पर आपके फाइल मैनेजर में रिसेंट का ऑप्शन नहीं दिया जाता है तो यहाँ पर आपको लिखना है कॉल और उसके बाद फिर आपको यहाँ पर रिकॉर्ड्स लिख देना होगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि अभी आप देखते हो मेरे पास यहाँ पे लिख के आ चुका है कॉल रिकॉर्ड्स टीपी। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ लिखनी होगी और फिर यहाँ पर जितनी भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग हुई होंगी इस एप्लीकेशन के जरिए वो सब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स इसके अलावा अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा मेरे इंस्टाग्राम आईडी का।